Galwan valley में 15-16 जून की रात भारतीय सैनिकों पर चीनी सैनिकों ने उस वक्त हमला किया जब वे निहत्थे थे। बर्बरता से की गई हत्या में इस्तेमाल कुछ नुकीले हथियार भी सामने आए हैं। Congress नेता Rahul Gandhi ने पूछा है कि आखिर हमारे जवान निहत्थे क्यों थे। उन्होंने कहा कि चीन ने हमारे निहत्थे सैनिकों की हत्या करके बहुत बड़ी गलती की है, लेकिन इन वीरों को निहत्थे खतरे की ओर किसने भेजा, क्यों भेजा और इसका जिम्मेदार कौन है। Rahul Gandhi ने एक और ट्वीट में कहा कि चीन की हिम्मत कैसे हुई कि उसने हमारे निहत्थे सैनिकों की जान ली। जान गंवाने वाले हमारे सैनिक निहत्थे क्यों भेजे गए थे।
भाइयों और बहनों, चीन ने हिंदुस्तान के शस्त्रहीन सैनिकों की हत्या करके एक बहुत बड़ा अपराध किया है। मैं पूछना चाहता हूं, इन वीरों को बिना हथियार खतरे की ओर किसने भेजा और क्यों भेजा? कौन जिम्मेदार है?
वहीं कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने भी ट्वीट कर केंद्र सरकार पर हमला किया है। उन्होंने Delhi Meerut semi high speed rail corridor का ठेका चीनी कंपनी को देने पर सवाल उठाए हैं। प्रियंका गांधी ने ट्विटर पर लिखा, हमारे 20 जवान शहीद हुए हैं। ऐसे में केंद्र सरकार को मजबूत संदेश देना चाहिए, लेकिन सरकार ने Delhi Meerut semi high speed rail corridor का ठेका चीनी कंपनी को सौंपकर घुटने टेकने जैसी रणनीति अपनाई है। तमाम भारतीय कंपनियां भी इस कॉरिडोर को बनाने के काबिल हैं। 15 जून की रात भारत चीन सैनिकों के बीच हुई हिंसक झड़प में भारतीय सेना के एक कमांडिंग ऑफिसर सहित 19 जवान शहीद हो गए। इसके बाद से दोनों देशों की सीमा पर तनाव का माहौल है। Bureau report, Go News.